हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले टाटा ग्रुप से रिलेटेड। यस दोस्तों, टाटा ग्रुप ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है एंड इस फैसले के चलते हम लोग कह सकते हैं कि china की भी बहुत बुरी तरीके से बैंड बजने वाली है। यस दोस्तों, आप सभी लोगों ने देखा होगा कि अभी दिवाली का फेस्टिवल मतलब अभी भी चालू है, थोड़ा सा लंबा होता है, आप सभी लोगों को पता है। सो दोस्तों, यहाँ पे जो अभी तक जो आंकड़े आए थे 72,000 करोड़ तक के सेल्स हम लोग को यहाँ पे देखने को मिले थे। बट अगर हम लोग china की ओर से बात करें तो उनको लगभग चालीस हज़ार करोड़ का घाटा हो गया। एंड ये हम लोग समझ सकते हैं क्योंकि आप सभी लोगों को पता है बॉयकॉट china से related, boycott made in China से रिलेटेड बहुत ज़्यादा नारे लगे थे एंड वो बिल्कुल भी सही बात थी। सो दोस्तों, अभी इस जो जो आग लगी है उस आग को और भी बड़ा करने के लिए यहाँ पे टाटा ग्रुप यहाँ पे मदद करने वाली है एंड वो एक अच्छी बात है। यस दोस्तों, टाटा ग्रुप ने भी यहाँ पे फैसला लिया है कि वो भी अपने बहुत सारे पॉलिसियाँ यहाँ पे चेंज करने जा रही है। आप सभी लोगों को पता है टाटा ग्रुप ये किसी एक कंपनी में नहीं है, टाटा आईटी में भी है, टीसीएस आप सभी लोगों ने देखा होगा, टाटा इलेक्सिस भी आप लोगों ने देखा होगा, टाटा कंज्यूमर भी देखा होगा, एफएमसीजी में TataSteel देखा होगा, टाटा पावर देखा होगा, tata motors देखा होगा। तो टाटा कहीं नहीं, मतलब कहाँ पे नहीं है, सभी जगह पे है। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि टाटा के भी कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो कि मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए हर कंपोनेंट्स उनको नहीं मिलते, तो उनको भी इंपोर्ट करना पड़ता है। एंड आप सभी लोगों को पता है सबसे बेस्ट इंपोर्टिंग कंट्री कौन सी है, तो china. एंड इसके पीछे का वजह आप सभी लोगों को पता है कि वो सस्ते दाम पे बेचते हैं, क्वालिटी की बात अलग है बट डेफिनेटली तो टाटा ने भी यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स है वो जो क्या करते थे, कंपोनेंट्स है वो इंपोर्ट करवाते थे। बट फाइनली दोस्तों, टाटा ने यहाँ पे आत्मनिर्भर भारत का नारा लगा दिया है एंड उन्होंने कह दिया कि हम लोग china से भी इंपोर्ट लाना यहाँ पे बंद करने वाले हैं। सो दोस्तों, ये सोच के आप लोग समझ सकते हो कि china को मतलब टाटा ग्रुप ये कोई छोटा मोटा ग्रुप नहीं है, बहुत करोड़ों का यहाँ पे नुकसान china को यहाँ पे होने वाला है। एंड इसके चलते कौन से शेयर्स यहाँ पे हम लोग को फोकस में आते हुए देखने को मिलेंगे, कौन से शेयर्स को फायदा मिलेगा, वो भी हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली देखने वाले हैं। सो बहुत ही मजेदार वीडियो यहाँ पे होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि टाटा आप सभी लोगों को बताया नाम में ही भरोसा हम लोगों को देखने को मिल जाता है। एंड सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो न्यूज़, जैसे मैंने आप लोगों को बताया इस वीडियो को हम लोगों ने चार हिस्सों में डिवाइड किया, कुल मिला के तीन से चार न्यूज़ है। सो, सिर्फ फर्स्ट एक दो न्यूज़ देख के चले मत जाना क्योंकि वरना वीडियो आधा अधूरा रह जाएगा। सो, सबसे पहले न्यूज़ आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में। सो, टाटा यहाँ पे सबसे पहले china के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक करने वाले इलेक्ट्रिक आइटम से रिलेटेड, कंपोनेंट से रिलेटेड आप देख सकते हैं Tata group to set up a new unit for electronic components manufacturing in Chennai. So दोस्तों, यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है कि china का सबसे बड़ा मार्केट india में कौन सा है, तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है, सेलफोन का है।
इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स का है, जो कि वो बहुत ही सस्ते दाम में बेचते हैं। पूरी मोनोपोली 75% मार्केट उन्होंने कैप्चर करके रखा हुआ है। सो दोस्तों इसको तोड़ने के लिए टाटा ग्रुप यहाँ पे शुरुआत करने वाले, आप देख सकते हैं नया यूनिट वो लगा के शुरुआत करने वाले। इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट से रिलेटेड मोबाइल कंपोनेंट्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे एंड इसके लिए उन्होंने 5000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट के साथ शुरुआत कर दिया है। सो बहुत ही ज़बरदस्त हम लोग को ये बात यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो जैसे मैंने कहा कि ये थी न्यूज़ नंबर वन, हम लोग ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे वरना बहुत कुछ अच्छा अच्छा न्यूज़ हम लोग को कवर करना है, शेयर्स भी कवर करने हैं, तो फिर वो वीडियो वो अननेसेसरली 15-20 मिनट का भी बन सकता है। सो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं बहुत ही पावरफुल न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रहा है कि टाटा ने भी यहाँ पे आत्मनिर्भर भारत का नारा दे दिया है एंड उसमें वो बहुत ही एग्रेसिवली पार्टिसिपेट करते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो दोस्तों ये सबसे पहली ब-, ज़बरदस्त न्यूज़ हम लोग को देखने को मिली। इतना ही नहीं, टाटा ने यहाँ तो शुरुआत कर ली है, राइट। उसी के साथ साथ दोस्तों अभी देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से रिलेटेड टाटा कोई china के ऊपर ज़्यादा डिपेंड नहीं देखने को मिल रहा था। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें उससे रिलेटेड टाटा फ्रेश स्टार्टिंग कर रही है। अभी टाटा ने बाद में क्या किया, जो चीज़ें वो इंपोर्ट करवाते थे, अभी आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि जिंक, जिंक की अगर हम लोग बात करें, ये एक ऐसी चीज़ है जो कि सारी जगहों पे हम लोग को यूज़ होते हुए देखने को मिलती है हर एक पैमाने के ऊपर। एंड टाटा के तो बहुत सारे बिजनेसेस है, TataSteel भी है, राइट। सो उसमें भी हम लोग को ये जिंक बहुत ज़्यादा पैमाने के ऊपर यूज़ होते हुए देखने को मिलता था। सो दोस्तों यहाँ पे जो टाटा इंपोर्ट किया जाता था ये जिंक, वो कहाँ से इंपोर्ट होता था? वो china से इंपोर्ट होता था दोस्तों। बट दोस्तों आप अभी सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि china से आने वाला ये जिंक अभी टाटा ने बंद करने का फैसला लिया है। हालांकि कुछ कंपोनेंट्स ज़रूर आएंगे क्योंकि उसका ऑल्टरनेटिव अवेलेबल नहीं है india में। बट दोस्तों ज-, जिसका ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है, सो टाटा ने लगभग 45,000 टन्स का जो जिंक है वो china से अभी वो नहीं मंगाए गए एंड उसका ऑर्डर उन्होंने यहाँ पे दे दिया है हिंदुस्तान जिंक को। सो यस दोस्तों, हिंदुस्तान जिंक को ये बड़ा ऑर्डर यहाँ पे मिल चुका है। पहले जो जिंक आता था वो china से यहाँ पे आता था। सो हम लोग वापस कह सकते हैं कि यहाँ पे टाटा अभी फुल टाइप से, मतलब आप सब लोग को पता है वोकल फॉर लोकल, या फिर आप कह सकते हैं आत्मनिर्भर भारत से रिलेटेड जो हम लोग को कैंपेन भी रन होते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि हमारी जीडीपी अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्ट्रैक्ट हुई थी एंड आज भी है, तो उसको निकालना किसको है, हम ही लोगों को तो निकालना है, राइट। तो उसके चलते आप लोग देख सकते हैं जो बड़े बिजनेसमैन है उनको ये सारी चीज़ें करनी पड़ेगी एंड एटलीस्ट टाटा ने इसको बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली हम लोग को लेते हुए देखने को मिल रहा है। सो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हिंदुस्तान जिंक को एक ज़बरदस्त बड़ा ऑर्डर यहाँ पे टाटा से मिल गया एंड जो भी डिपेंडेंसी थी टाटा की china के ऊपर वो अभी हम लोग को खत्म होते हुए देखने को मिल रही। 90% तो आप लोग यहाँ पे बोल सकते हैं, 10% जैसे मैंने कहा कि जो कंपोनेंट्स अवेलेबल नहीं है वो तो मंगवा नहीं पड़ेंगे। सो बहुत ही एक बड़ा झटका china को वापस हम लोगों को यहाँ पे लगते हुए देखने को मिल रहा है एंड ये झटका किसी छोटे मोटे कंपनी ने दे दिया है, बल्कि ये TataSteel हम लोग कह सकते हैं टाटा ग्रुप ने यहाँ पे ये झटका ज़बरदस्त यहाँ पे दे दिया है। सो दोस्तों इसी के चलते अगर हम लोग बात करें तो हिंदुस्तान जिंक आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं गजब की कंपनी है। बट आप सभी लोगों को पता है मैं हमेशा जो अच्छे स्टॉक रहते हैं वही आप लोगों को बताते रहता हूँ।
हालांकि ये कंपनी से बात करें इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं वो आपके ऊपर है, बट आप देख सकते हैं यहाँ पे आज के दिन डेढ़ परसेंट की जंप हम लोग को देखने को मिल रही है। एक अच्छी खासी जंप हम लोग को 12 बजे के बाद भी यहाँ पे देखने को मिली है। कंपनी लार्ज कैप कंपनी, आप सभी लोगों को ये सारी चीज़ें यहाँ पे ज़रूर पता है। बट दोस्तों वापस कहना चाहूँगा, सिर्फ ये न्यूज़ सुन के आप लोगों ने कोई इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। आप लोगों ने ये भी देखना चाहिए कि कंपनी के पैरामीटर्स कैसे। पाँच साल की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे 2018 से कंपनी लगभग हम लोग को 30% डाउन देखने को यहाँ पे मिल रही है, 20-30% डाउन देखने को मिल रही है। सो रिटेल इन्वेस्टर की सोच से मैंने हमेशा आप लोगों को बताया कि बाहर आ जाओ, कि न्यूज़ सुन के डायरेक्टली कूदना नहीं है। उसमें आप लोगों ने पैरामीटर्स लगाने, क्या आप लोगों को वो कंपनी का बिजनेस समझ में आता है वो पहले चेक कर लेना चाहिए। कंपनी का बिजनेस मॉडल कहाँ कहाँ पे फैला हुआ है वो भी देख लेना चाहिए, उसके बाद आप लोगों ने डिसीजन यहाँ पे लेना चाहिए। बट हम लोग कह सकते हैं कि हिंदुस्तान जिंक के लिए ये बहुत ही गजब की पॉजिटिव न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। दोस्तों उसी के साथ साथ आप लोगों ने देखा होगा tata motors में आज हम लोग को गजब की तेज़ी देखने को मिल रही है एंड लगभग दस साढ़े दस परसेंट साढ़े नौ परसेंट की ये तेज़ी देखने को मिल रही है। सो tata motors इससे पहले भी मैंने आप लोगों को बताया था, ये बहुत ही नीचे जब साठ सत्तर रुपये पर आया था, ये और मदरसन सुमी दोनों के दोनों थोड़ा सा क्वांटिटी हम लोगों ने यहाँ पे ऐड भी किया था देखा जाए तो, क्योंकि ऑटो सेक्टर है इसीलिए ज़्यादा हम लोगों ने ऐड नहीं किया था, बट स्टिल फ़ायदा यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें tata motors में भी बहुत सारे एक्सपर्ट का यही मानना है कि आत्मनिर्भर भारत के राह पे अभी tata भी हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा है, तो इसके चलते अभी tata ग्रुप में हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ी भी आते हुए देखने को भी मिल सकती है। सो tata motors में भी दोस्तों जो जो जिंक इस्तेमाल किया जाता था, जो बाहर से इंपोर्ट किया जाता था china का, वो बहुत ही भारी पैमाने के ऊपर यूज़ किया जाता था, बट अभी वो बंद होने के कारण बहुत सारे इन्वेस्टर भी इससे भी खुश हो चुके हैं। एंड आप सभी लोगों को पता है tata ग्रुप का मतलब टाटा मोटर का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है उनका कर्जा, बहुत भारी कर्जा है। बट उनके मैनेजमेंट ने ये भी कह दिया कि तीन साल के अंदर अंदर हम टाटा मोटर को ऑलमोस्ट डेट फ्री कर देंगे। सो इसके चलते हम लोग कह सकते हैं कि tata motors में भी हम लोग को अच्छी खासी अभी यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल रही है। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया कि tata motors अगर आपके पोर्टफोलियो में रहेंगे चार सौ रुपया उससे ऊपर भी, फिर भी आप लोगों ने इसको लॉस में निकालना नहीं चाहिए, क्योंकि tata के शेयर्स की एक क्वालिटी होती है। इससे रिलेटेड एक मैं वीडियो बनाने वाला हूँ कि वो कैसे भागते हैं, बट ये भी कह सकते हैं कि आप देख सकते हो आज का दिन ज़बरदस्त हम लोग को tata motors के शेयर्स यहाँ पे भागते हुए देखने को मिले हैं। सो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट tata motors के बारे में, तो आप प्रमोटर्स की होल्डिंग देख सकते हैं 47.34% देखने को मिल रही है। प्लेज आप देख सकते हैं तीन से चार परसेंट है, इससे ज़्यादा कोई फर्क इतना पड़ेगा नहीं, इतना बड़ा ग्रुप है, इतनी बड़ी कंपनी है। फॉरेन इन्वेस्टर की भी हिस्सेदारी आप देख सकते हैं सत्रह अठारह परसेंट है एंड डीआईएस की भी होल्डिंग लगभग उन्नीस से सत्रह परसेंट हम लोग को देखने को मिल रही है। सो दोस्तों हम लोग जरूर कह सकते हैं कि tata ग्रुप ने यहाँ पे जो शुरुआत की, इसके चलते china की और भी बैंड यहाँ पे बचते हुए हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो दोस्तों ये भी एक वजह है जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दी, ये सारी वजह जिसके चलते tata के शेयर्स में हम लोगों को अच्छी खासी एक तेज़ी यहाँ पे डिसेंट तेज़ी देखने को मिल रही है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ ये एक वजह है, बहुत सारे वजह है, उसमें से भी ये एक मेजर वजह है जो कि हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो डेफिनेटली tata भी अभी हम लोग को आत्मनिर्भर भारत में जुड़ता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड एक्सपर्ट का भी जो बातें यहाँ पे कहनी थी वो भी बिल्कुल सही मुझे लग रही है यहाँ पे, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है फिलहाल की जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो आत्मनिर्भर भारत के ऊपर भी बहुत सीरियस है एंड china को जितना डैमेज वो पहुंचा सके फाइनेंशियली, इकोनॉमिकली, उसके लिए भी वो पूरी कसर यहाँ पे, मतलब कोई कसर यहाँ पे छोड़ ही नहीं रहे। सो डेफिनेटली जो भी कंपनियाँ जो china के ऊपर डिपेंड करती है बहुत ही ज़्यादा, सो उनके लिए शायद से आगे फ्यूचर में दिक्कतें हो सकती है। तो जितनी भी कंपनियाँ जो china के ऊपर से अपनी डिपेंडेंसी कम करेगी, डेफिनेटली सरकार उनके फेवर में भी कुछ ना कुछ हम लोग को अच्छे खासे डिसीजंस आगे फ्यूचर में लेते हुए देखने को भी मिल सकती है। सो इसी के चलते आप लोग देख सकते हैं अभी tata motors भी हम लोग को जुड़ते हुए देखने को ज़रूर मिला है। इलेक्ट्रिक कंपोनेंट से रिलेटेड शुरुआत उन्होंने अभी की है। इलेक्ट्रिक कंपोनेंट से अगर मैं बात करूँ तो आप सभी लोग पता है दो कंपनी मेजर है, एक है Dixon technology and Amber enterprises. So electronics electronic gadget से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें डोमेस्टिक लेवल पे तो ये दो फेमस कंपनी है। सो tata भी अभी हम लोग को इसमें एंटर करते हुए देखने को मिल रही है। क्या इससे ये दो कंपनियां खत्म हो जाएगी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। tata ने तो अभी जस्ट शुरुआत करने के लिए यहाँ पे कहा है एंड इसके लिए उसने पाँच हज़ार करोड़ रुपया साइड में यहाँ पे रख दिए हैं। बट ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो china की पूरी तरीके से बैंड बजाने की कोशिश यहाँ पे tata की ओर से यहाँ पे होने वाली है। एंड tata एक बार उतरेंगे मैदान में तो आप सभी लोगों को पता है कि उनका रवैया कैसे रहता है। जैगवार एंड लैंड रोवर की कहानी आप लोगों को ज़रूर पता होगी। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों एक यूनिक चीज़ें भी आप लोगों को यहाँ पे सीखने को मिलेगी, कुछ नॉलेज भी आप लोगों को गेन करने को यहाँ पे मिला होगा। एंड मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप लोग भी गूगल के ऊपर जाके जो tata ने जो ज़बरदस्त यहाँ पे फैसले लिए हैं वो भी एक बार ज़रूर रेफर कर लीजिए, तो आप लोगों को भी कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन हो जाएगा। So that's it, thank you very much दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।